हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Yuva 3 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन से कभी भी कॉल करते हैं तो आपके फ़ोन की जो कॉल होती है ना वो सेंड नहीं हो पाती। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हम अपने फ़ोन से कॉल करते हैं तो कॉल हमारी सेंड नहीं होती किसी को भी, यानी कि किसी को लग नहीं पाती है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपको जो है ना सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पे दोबारा से सिम को लगा देना है। ध्यान रखना है आपको सिम को है ना ट्रे सिम स्लॉट वन में लगाना है, ठीक है ना। तो और इसके बाद फ़ोन के अंदर डाल देना है, इससे भी ये problem solve हो जाती है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन के ना नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना कभी कभार ये ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन की जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शन, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये reset WiFi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। आपको इसे नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में ना दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। आपको यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आपको मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें देखिए रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है। हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि फ़ोन के ना एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको ये नेटवर्क एंड इंटरनेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड आना है, ठीक है। सबसे नीचे की साइड ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है। इसमें सबसे ऊपर थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे आपको लिखा हुआ आ जाता है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे नीचे सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट पर टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।
अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है। अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड ये सिस्टम पर टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये सबसे नीचे delete all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है, problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, इससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।